डिज़ाइन के जो एलिमेंट्स होते हैं वो खाने में नमक जैसा होता है, अगर ज़्यादा दे दिया तो भी बेकार और कम दे दिया तो भी बेकार। तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे आप अपने डिज़ाइन को क्लीन, तो फिर आज के इस वीडियो में हम पांच वो तरीके जानने वाले हैं जो आपको आने चाहिए जिससे आपका design clean, pro and classy look अपने आप आने लगता है, वो हम आज इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो सबसे पहला, सबसे बेसिक टिप जो है, कभी भी आप वाइट बैकग्राउंड मत लो, है ना। प्लेन वाइट जो होता है, जिसका जो नंबर कोड जो होता है वो आपका एफ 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 होता है, वो मत लो। उसके बजाय आप कोई सभी कूल या फिर वार्म टोन की तरफ जाओ। जस्ट मैं आपको एग्जांपल दिखा रहा हूँ। मैं मान लो कि इसी को मैं डुप्लीकेट कर रहा हूँ, ठीक है। और ये है फर्स्ट वाला है प्योर वाइट, और सेकंड वाले को मैं जस्ट मैं हल्का सा मैं वार्म टोन पे लेके जा रहा हूँ, ठीक है। जैसे मैंने येलो सेलेक्ट किया और मैंने ये टोन लिया, ठीक है। देखो अब दोनों में आपको फ़र्क साफ दिख रहा होगा। देखो यहाँ पे दोनों शीट में कुछ नहीं, बस एक टेक्स्ट लिखा है, तब भी आपको ये सेकंड वाले में आपको एक अलग सा ही एक ग्राफिक जैसा आपको फील देना स्टार्ट हो गया है और एक classy और एक सुंदर सा अपने आप लगना स्टार्ट हो गया है। तो पहला टिप है कि वाइट बैकग्राउंड मत लो, वाइट के बजाय थोड़ा सा आप इसके अंदर वार्म या कूल, आप चाहो तो इससे भी और थोड़ा वार्म कर सकते हो या इससे भी और थोड़ा आप कूल टोन में इसको लेके जा सकते हो, टोटली आपके ऊपर है, इस टाइप का टोन लो। पहला टिप। सेकंड टिप यहाँ पे क्या है, सेकंड टिप है कि जो आप शेप यूज़ करते हो वो आप नए वाले शेप यूज़ करना स्टार्ट कर दो। नया वाला शेप क्या है, जो you I you x में यूज़ होता है वो सेम शेप आजकल यहाँ पे यूज़ हो रहा है। जस्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ। पहले आप लिक्विड शेप यूज़ करते थे या आप रेक्टेंगल या आप नॉर्मल आप सर्कल शेप यूज़ करते थे, अब वो मत करो, अब उसको बंद कर दो। अब आप बटन स्टाइल वाले शेप यूज़ करना स्टार्ट कर दो। जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, मान लो कि मैं यहाँ पर ये शेप ले रहा हूँ और इसको मैंने पूरा राउंड कर दिया, है ना। बटन ऐसे ही होता है बेसिकली, है ना। और मान लो कि इसका मैंने कलर कर दिया येलो, ठीक, और इसको मैं इसके इसको मैं इसके नीचे आके लेके आ गया और इसके अंदर इसको क्लिप कर दिया, ठीक है। अब येलो में भी हम ये वाला येलो लेंगे, करेक्ट। अब एक और शेप में ऐसी इसी टाइप का मैं शेप लूँगा या इसी शेप को मैं जस्ट मैं एक कॉपी करूँगा और कॉपी करने के बाद में मैं इस वाली इमेज को इसके अंदर क्लिप करूँगा, ठीक है। और इस शेप का कलर आप अपने हिसाब से कोई सा भी ले लो। तो मैं यहाँ मान लो मैं पिंक टोन में चला जाता हूँ, ठीक है। और इसको जस्ट आप यहाँ पे, तो इसको जस्ट आप यहाँ पे छोटा कर दो, ठीक है। और इस वाले को आप कहीं पे भी आप जहाँ पे अभी तो टेक्स्ट का हम प्लेसमेंट देखेंगे, इससे आपका डिज़ाइन क्या है, डिज़ाइन आपका क्लटर नहीं दिखेगा और एक मॉडर्न टच भी देगा और एक classy वाला लुक भी आपको यहाँ पे देना स्टार्ट हो जाएगा। अगर मैं इस टेक्स्ट को अगर मैं इस तरफ कर दूँ तो आपको ये ऑलरेडी आपको ये डिज़ाइन जैसा दिखना स्टार्ट हो गया, जबकि हमने अभी यहाँ पे कुछ भी नहीं किया है। और इसका जो फील है मैं ऑफकोर्स वार्म की तरफ लेके जाऊंगा क्योंकि मैं वार्म टोन यहाँ पे दे रहा हूँ। तो हमने यहाँ पे कुछ भी नहीं किया तब भी आपका ये डिज़ाइन एक डिज़ाइन जैसा फील दे रहा है, प्लस ये classy और classy और काफ़ी प्रो लुक आपको यहाँ पे दे रहा है, ठीक है। ये था सेकंड टिप। थर्ड टिप्स यहाँ पे क्या है, थर्ड टिप्स है सॉफ्ट शैडो डालना। देखो हम क्या करते हैं कि हम जब भी शैडो डालते हैं ना, हम बहुत ज़्यादा शैडो डाल देते हैं, लेकिन हमें बहुत ज़्यादा शैडो नहीं डालना। तो यहाँ पे हमें बहुत ही सॉफ्ट शैडो डालना है, हमें बहुत ही हार्ड नहीं डालना है। जस्ट मैं आपको दिखाता हूँ कैसा शैडो डालना है।
मान लो कि मैं इसके नीचे में शैडो डालना चाहता हूँ, है ना, और तो मैं अब जस्ट मैं आपको इसको जूम करके दिखा रहा हूँ आपको कितना शैडो डालना है। और इसको मैं क्या ड्रॉप शैडो, ड्रॉप शैडो में आपका ये ना 20 के अंदर ही रखना, 20 के अंदर ही शैडो का रखना, तब ये काफ़ी अच्छा लगेगा। मल्टीप्लाई में ही रखना, नॉर्मली नहीं रखना। अगर इसको ज़रा सा भी आपने ज़्यादा कर दिया ना, इतना कर दिया ना, तो आपका डिज़ाइन ख़राब दिखना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखो, लेकिन अगर आप इसको 20 के अंदर और सॉफ्ट रखोगे काफ़ी, है ना, तो ये आपका डिज़ाइन, तो आपका डिज़ाइन अपने आप ये सही दिखना स्टार्ट हो जाएगा, है ना। आप यहाँ पे देख सकते हो ये काफ़ी सॉफ्ट सा आपको ये शैडो आपको लग रहा होगा। तो हमेशा हमें सॉफ्ट शैडो रखना है और ये शैडो कहीं भी वर्क करता है। फिर आप जो ये शैडो यूज़ करें वो ज़्यादातर शेप के ऊपर करना और सॉफ्ट रखना। अगर आप इसको ज़रा सा भी हार्ड बना दोगे या थोड़ा सा और इसकी विजिबिलिटी बढ़ा दोगे तो ये देखने में बेकार हो जाएगा। तो जितने भी आप इंटरनेट पर जो अच्छे डिज़ाइन देखते हो उसके अंदर सॉफ्ट शैडो होता है। हल्का सा भी अगर ट्वेंटी से ऊपर गए आपका डिज़ाइन खराब हो गया। आप करके देख लेना, दोनों को एक साथ रख के देखना, आपको फ़र्क साफ दिखेगा, ठीक है। ये था थर्ड टिप। फोर्थ यहाँ पे टिप्स क्या है, इसके अंदर you I you x वाला टच देना, ठीक है। अगर मैं आपको पहले बोलता तो आप क्या करते कि यहाँ पे अगर मैं बोलता कि भाई प्रो हुनर डॉट कॉम के बारे में कुछ फीचर्स ऐड कर दो या किसी प्रोडक्ट के बारे में कुछ फीचर ऐड कर दो, तो आप यहाँ पे फीचर लिखते या इधर फीचर लिखते या इधर फीचर लिखते, जो आज के डेट में बंद हो गया। आज you I you x style में फीचर्स लोग लिख रहे हैं। कैसे, जस्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे मैं यहाँ पे एक फीचर जस्ट मैं कॉपी करता हूँ, ठीक है। मान लो कि एक फीचर है हिंदी ऑडियो, ठीक है। इसको मैंने उठाया और मैंने यहाँ लिखा और इसको जस्ट मैंने थोड़ा सा नॉर्मल कर दिया, है ना। अगर पहले में लिखता तो पहले या तो इस साइड में लिख देता या नीचे बहुत सारे लाइन बना के डाल देता, लेकिन आज के लिए स्टाइल चेंज हो गया है। हमें क्या करना है, हमें इसको भी एक यूआई वाला टच देना है। कैसे, जस्ट मैं आपको दिखाता हूँ। मान लो कि मैंने यहाँ पे एक इस टाइप का शेप लिया, सेम वैसा ही शेप लिया, इसको राउंड कर दिया और राउंड करने के बाद में इसको मैंने हल्का सा इतना रखा, है ना, बहुत ही सॉफ्ट कलर में इसको रखना है। और इसके अंदर मैंने इसको, इसके ऊपर मैंने ये डाल दिया, ठीक है, और इसको मैंने थोड़ा सा साइड कर दिया, ठीक। अब यहाँ पे ऑडियो कोई आइकन लगा दो, आइकन लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी वो वाला यूआई वाला टच आएगा इस आपके डिज़ाइन में, ठीक है। ये मैंने आइकन यहाँ पे डाल दिया और इसको मैंने नीचे कर दिया और इसको मैंने यहाँ कर दिया, ठीक है। अभी भी आपके इसमें वो वाला टच नहीं आ रहा है। यहाँ पे क्या मिसिंग है, शैडो, ड्रॉप शैडो, लेकिन सॉफ्ट शैडो। तो जैसे आप यहाँ पे सॉफ्ट शैडो ऐड करोगे ये डिज़ाइन अपने आप देखना काफ़ी अच्छा अपने आप दिखने लगेगा। तो जैसे आप यहाँ पे शैडो ऐड करोगे आपका डिज़ाइन अच्छा दिखने लगेगा। जैसे मैंने ऐड किया सॉफ्ट शैडो और ये देखो ये काफ़ी आपके अंदर एक यूआई वाला टच आना स्टार्ट हो गया और आपका डिज़ाइन भी अच्छा लगना स्टार्ट हो गया है। और फिर मान लो एक, एक मैंने फीचर यहाँ भी डाल दिया और इसका कलर मान लो मैंने पिंक टोन में या फिर मैंने रेड टोन में ही इस टाइप का ले लिया। फीचर यहाँ पे कॉपी कर लिया, सर्टिफिकेट, क्योंकि प्रो हुनर के हर कोर्स में, मेरे हर कोर्स में आपको सर्टिफिकेट मिलेगा।
तो मैंने यहाँ पे ये डाल दिया सर्टिफिकेट। अब सर्टिफिकेट का भी हमें आइकन यहाँ पे लगाना है सिंपली, तो हमने यहाँ पे आइकन लगा दिया, है ना। जितने भी फीचर आप ऐड, पहले भी हम आइकन लगाते थे लेकिन पहले हम दूसरे स्टाइल में लगाते थे, अभी हम दूसरे स्टाइल में लगाएंगे। तो फिर आप यहाँ पे देख सकते हो जैसे यूआई वाला एलिमेंट इसके अंदर ऐड करोगे, ये आपको अपने आप classy वाला टच देना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो फिर फिफ्थ टिप्स क्या है जो आपको डिज़ाइन classy एंड कूल या फिर एक प्रो लेवल का बनाता है, वो Breathing Space, कि आप अपने डिज़ाइन को कितना ब्रीथ करने का मौका दे रहे हो, है ना, कितना ज़्यादा आप इसके अंदर पीछे को छोड़। अगर मैं इसको यहाँ पे चिपका दूँ ना तो ये फिर से ख़राब हो जाएगा। आप थोड़ा सा ब्रीथ करने का, आपका डिज़ाइन जो ब्रीथ करता है ना तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, है ना, और आपको एक प्रो वाला लुक अपने आप देना स्टार्ट होता है। तो Breathing Space आप डालो, चारों तरफ से चिपकाओ मत, अगर यहाँ चिपकाना तो वो मत करो, क्योंकि आज के डिज़ाइन का ट्रेंड पूरा ही बदल गया है। आप फ़र्क नहीं पड़ता कि आप टेक्स्ट और बाकी चीज़ें कहाँ लिखते हो, तब ये चीज़ें अच्छा लगता है, है ना। तो आप Breathing Space रखो। अगर मान लो कि ये मैं पिक्चर यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ और पिक्चर को मैं इतना बड़ा यूज़ कर लूँ ना तो ये बेकार लगेगा देखने में। तो इसीलिए हमें क्या करना है, हमें इसमें भी Breathing Space देना, हमें इतना बड़ा पिक्चर यूज़ करना है, है ना। अगर इस पिक्चर को भी मैं यहाँ पे चिपका दूँ ना पूरा, इसके अंदर ब्रीथ करना बंद कर दूँ तो ये फिर बेकार लगेगा देखने में। तो हमें इतना बड़ा रखना है ना कि आपके जो एलिमेंट्स है उसके ब्रीथ, सांस लेने की जगह हो, Breathing इससे मतलब कुछ एक्स्ट्रा स्पेस आप वहाँ पे छोड़ दो तो चीज़ें अपने आप लगेगी। फॉर फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे हिंदी ऑडियो को थोड़ा सा बड़ा कर दूँ ना तो फिर से ये देखने में ख़राब हो जाएगा, है ना। तो हमें इसके अंदर भी Breathing Space छोड़ के रखना है, तो आपका डिज़ाइन classy और काफ़ी अमेजिंग लगेगा। और एक और टिप्स है जो मेरे लास्ट वीडियो से आपने देख लिया था कि अपने डिज़ाइन को, जो आपका टाइटल है, टाइटल को आप इंटरेक्टिव बनाओ। आप किसी भी चीज़ से इंटरेक्टिव बना सकते हो। जैसे कि मान लो मैंने करियर के ऊपर जैसे मैंने एक सर्कल डाल दिया, है ना, सर्कल का फिल बंद कर दिया और इसको मैंने ले लिया मान लो ब्लू कलर से या पिंक कलर से मान लो ले लिया, और इसको मैंने हल्का सा ज़्यादा कर दिया, थोड़ा सा अलग टाइप का कलर मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, है ना। तो अपने आप ये देखने में आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने में लगना स्टार्ट हो गया है। हमने सब वो सारी चीज़ें डाल दी तभी हमारा डिज़ाइन क्लीन और classy यहाँ पे लग रहा है। और ये मैंने नए स्टाइल में बनाया। अगर आप इसको पुराने स्टाइल में बनाओगे तो भी आपको इन इन चीज़ों पे ध्यान रखना है। शेप Trendy वाला लो, मॉडर्न शेप है वो लो। मॉडर्न शेप अब लिक्विड नहीं रहा, अब इस टाइप के शेप है। दूसरा कि आप Soft Shadow डालो, अगर आप शैडो भी डालते हो तो हार्ड मत डालो, Soft Shadow डालो। तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट, उसके अंदर you I you x वाला टच आप डालना स्टार्ट कर दो। You I you x मतलब जो आपके ऐप या वेबसाइट पर जो जिस टाइप का डिज़ाइन देखते हो उस टाइप का डिज़ाइन एक दो एलिमेंट्स यहाँ पर डाल दो आपके अपने डिज़ाइन में, आपका बैनर या पोस्टर अपने आप कूल लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो फिर I think आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को तो जरूर ही मिला होगा। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
तो क्या ज़िंदगी में ना कभी कभी चमत्कार होते हैं और आज से आप भी इस बात को मानना स्टार्ट कर दोगे। देखो, जब से मैं यूट्यूब पे आया हूँ मैंने टोटल आठ या नौ कोर्सेज बनाए हैं और जिसका अगर मैं वेबसाइट के हिसाब से प्राइस बताऊँ तो अराउंड दस हज़ार के आसपास है। लेकिन ये सारे के सारे कोर्सेज, सारे के सारे मतलब सारे के सारे, वो आपको वन फाइव नाइन नाइन में मिल रहा है। ये ऑफर समझ लो आज रात के लिए ही है। देखो कोई चमत्कार होता है तो लिमिटेड टाइम के लिए ही होता है, ठीक है। तो आज रात तक ये ऑफर है, वन फाइव नाइन नाइन में आपको सारे कोर्सेज मिल रहे हैं। इसके अंदर Video Editing, Graphic Design और मोशन ऐड, वीडियो ऐड, सारे के जितने भी कोर्सेज है सारे के सारे इस, इस बंडल में इंक्लूड है। तो अगर आप बहुत दिन से प्लान बना रहे थे कि हाँ भाई राजीव का कोर्स लेना है, तो ये वही मौका है जिसका आप बहुत दिन से वेट कर रहे थे। तो I think आपको ये मौका को चूकना नहीं चाहिए और लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाकर आप इस कोर्स को इनरोल कर सकते हो। और ये कोई सपना नहीं है, ये सच में हकीकत है। और नीचे लिंक है, जाओ और जल्दी से इसको इनरोल कर लो। सारे के सारे कोर्स है, जितने भी कोर्स है सब के सब कोर्स है इस बंडल में।